हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका आज की हमारी इस वीडियो में। आज हम बात करने वाले हैं AVP Infracon limited IPO के बारे में। ये जो कंपनी है वो इस्टेब्लिश हुई थी इन 2009 में और इंगेज्ड है in the business of construction of road project on the basis of BOQ and EPC। ये कंपनी प्रीवियसली जानी जाती थी as a AVP construction private limited के नाम से। ये कंपनी प्रोवाइड कराती है all types of infrastructure development work, civil work like expressway, national highway, flyover, bridge and और भी ऐसे प्रोजेक्ट्स हैं जो ये प्रोवाइड कराती है, जिनके नाम आप स्क्रीन पर देखकर पढ़ सकते हैं। ये कंपनी बिड करती है for construction of road, bridges, irrigation, canal project, flyover, industrial area जो mainly in state of Tamil Nadu में है। जनवरी 2024 को कंपनी ने अभी तक 40 से ज़्यादा प्रोजेक्ट कंप्लीट किए हैं, जिसकी वर्थ अराउंड 31,321.03 लैक्स की है और एम्प्लॉय किए हैं मोर देन 100 पीपल। तो ये तो हमने कंपनी के बारे में ब्रीफ में जान लिया कि कंपनी क्या काम करती है, जो इसका ओवरऑल व्यू है कंपनी के बारे में जो हमें पता होना चाहिए वो हमने अभी देख लिया है। अगर आपको और भी डिटेल में जानना है तो आप उसे स्क्रीन पर देखकर पढ़ सकते हैं। तो अभी जितना ज़रूरी था वो मैंने आपको बता दिया है। आगे हम इस वीडियो को चार पॉइंट में कवर करेंगे। फर्स्ट में हम IPO की डेट्स एंड डिटेल्स को देखेंगे, सेकंड में हम कंपनी के फाइनेंस को देखेंगे, थर्ड में हम कंपनी के GMP को देखेंगे एंड फोर्थ में हम एनालाइज करेंगे कि क्या हमें इस IPO में इन्वेस्ट करना चाहिए नहीं। तो आप इस वीडियो को लास्ट तक बिना स्किप करिए देखिएगा। अगर आपने अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले आप हमारे इस चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लें ताकि आप आगे भी IPO से रिलेटेड ऐसी वीडियोस देख सकें। तो चलिए शुरू करते हैं आज की ये वीडियो। सबसे पहले चलते हैं इस IPO की डेट्स एंड डिटेल्स पर। ये IPO ओपन होने वाला है 13 मार्च 2024 को एंड क्लोज होगा 15 मार्च 2024 को, यानी 13 मार्च से 15 मार्च के बीच में आप इस IPO में अप्लाई कर सकते हैं। अब इसकी इंटीमेशन कि आपको ये IPO अलॉट हुआ है या नहीं, इसकी इंटीमेशन आपको 18 मार्च 2024 तक मिल जाएगी। अगर ये आपको IPO अलॉट नहीं होता है तो उसका जो अमाउंट का रिफंड है वो आपको मिलेगा 19 मार्च 2024 तक। अब इसकी जो लिस्टिंग है वो कब होने वाली है, वो होने वाली है 20 मार्च 2024 को, यानी 20 मार्च 2024 को ये शेयर मार्केट में लिस्टेड हो जाएंगे। कंपनी ने जो इसका प्राइस बैंड रखा है वो रखा है 71 टू 75 रुपीज़ पर शेयर का। लोट साइज़ एक लोट में 1600 शेयर होने वाले हैं। टोटल इशू साइज़ है 52.34 करोड़ का और ये पूरा का पूरा क्या है, फ्रेश इशू है। शेयर होल्डिंग प्री इशू है 1 करोड़ 80 लैक्स की, पोस्ट इशू हो जाएगी 2 करोड़ 49 लाख 79,200 की। अगर आप रिटेल कैटेगरी में अप्लाई करना चाहते हैं तो आपको मिनिमम एक लोट के लिए अप्लाई करना होगा और मैक्सिमम एक लोट के लिए अप्लाई कर सकते हैं रिटेल कैटेगरी में, जिसका अमाउंट है 1,20,000 का। और अगर आपको एच एन आई कैटेगरी से अप्लाई करना है तो मिनिमम दो लोट के लिए अप्लाई करना होगा, जिसका अमाउंट होगा 2,40,000 का। आप प्रमोटर्स की होल्डिंग देख लेते हैं, pre issue and post issue. Pre issue promoters की होल्डिंग है 86.5 परसेंट की, पोस्ट इशू रह जाएगी 62.33 परसेंट की। अब IPO का रिजर्वेशन देख लेते हैं कि कैटेगरी वाइज क्या क्या परसेंट से IPO का रिजर्वेशन रखा गया है। क्यूआईबी के लिए जो रखा गया है, रखा 50 परसेंट का IPO का रिजर्वेशन रखा गया है। रिटेल के लिए 35 परसेंट का IPO का रिजर्वेशन रखा गया है एंड एचएनआई के लिए 15 परसेंट का IPO का रिजर्वेशन रखा गया है। चलिए अब बात करते हैं इस कंपनी के फाइनेंस की। थर्टी फर्स्ट मार्च 2023 तक का हमारे पास डाटा है एंड थर्टी फर्स्ट अक्टूबर 2023 तक का भी हमारे पास डाटा है। और इसमें हमारे पास assets, revenue, profit after tax, net worth, reserve and surplus and total borrowings दे रखी है। और ये जो हमें अमाउंट है वो किसमें शो रहे हैं, इन लेक्स में अमाउंट शो रहे हैं। तो जो एसेट्स है मार्च 2023 को वो है fourteen thousand six hundred seventy point eight four lakhs की, जो थर्टी फर्स्ट अक्टूबर 2023 से इंक्रीज हो चुकी है, जो हो चुकी है seventeen thousand two hundred thirty two point eight seven lakhs की। और रेवेन्यू जो हमारा थर्टी फर्स्ट मार्च 2023 को है वो है eleven thousand five hundred fifty point zero nine lakhs का। थर्टी फर्स्ट अक्टूबर 2023 तक रेवेन्यू हुआ है seven thousand four hundred eleven point ninety lakhs का। पर हो सकता है जब तक मार्च 2024 की एंडिंग आए तब तक ये मार्च 2023 के अमाउंट को भी एक्सेट कर जाए। प्रॉफिट आफ्टर टैक्स हमारे पास मार्च 2023 में है one thousand two hundred five point thirty one lakhs का और थर्टी फर्स्ट अक्टूबर 2023 तक प्रॉफिट आफ्टर टैक्स हुआ है अभी हमारा eight double five point seven eight lakhs का। पर हो सकता है कि जब तक मार्च 2024 की एंडिंग आए तब तक भी ये जो प्रॉफिट है उसको एक्सिड कर जाए। नेटवर्थ हमारे पास तो थर्टी फर्स्ट मार्च 2023 को थी two thousand five hundred forty nine point six six lakhs की। थर्टी फर्स्ट अक्टूबर 2023 तक है three thousand four hundred five point thirty one lakhs की। रिजर्व एंड सरप्लस हमारे पास 2023 को है two thousand sixty nine point sixty six lakhs के और थर्टी फर्स्ट अक्टूबर 2023 तक है अभी one thousand six hundred five point thirty one lakhs के। पर हो सकता है कि जब तक मार्च 2024 की एंडिंग आए तो ये इंक्रीज हो जाए। टोटल बोरिंग्स हमारे पास मार्च 2023 में थी six thousand seven hundred twenty nine point thirty one lakhs की। थर्टी फर्स्ट अक्टूबर 2023 तक की इंक्रीज हो चुकी है, जो हो चुकी है seven thousand seven hundred ninety one point nine five lakhs की। चलिए अब बात करते हैं इस कंपनी के की परफॉर्मेंस इंडिकेटर की। इस कंपनी की जो मार्केट कैपिटलाइजेशन है वो है one eighty seven point thirty four crore की। आर ओ ई है इसका twenty five point zero five percent, return on capital employed है twenty two point six three percent, return on net worth है twenty five point zero five percent, डेप्ट टू इक्विटी रेशियो है one point nine six, P B V है इसका three point nine six, P A T margin है इसका eleven point nine one percent, P I P O जो इसका ई पी एस है वो है सिक्स पॉइंट सेवन, पोस्ट हो जाएगा फाइव पॉइंट एट सेवन का। पी जो प्री I P O होता है इलेवन पॉइंट टू है, पोस्ट I P O हो जाएगा ट्वेल्व पॉइंट सेवन सेवन। तो जैसा कि मैं हमेशा कहती हूँ, return on equity, return on capital employed, return on net worth अगर पंद्रह से बीस या फिर उससे ज़्यादा है तो ही हमारे लिए प्लस पॉइंट है, अदरवाइज वो हमारे लिए क्या होता है, नेगेटिव पॉइंट होता है। तो यहाँ पे जो रिटर्न ऑन इक्विटी है वो है twenty five point zero five percent, पंद्रह से ज़्यादा, तो ये हमारे लिए प्लस पॉइंट है। यहाँ पे रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड है twenty two point six three percent, यानी पंद्रह से ज़्यादा, तो हमारे लिए प्लस पॉइंट है। डेप्ट टू इक्विटी रेशियो के लिए बाद में देखेंगे, अभी हम पहले देख लेते हैं रिटर्न ऑन नेटवर्थ। तो रिटर्न ऑन नेटवर्थ भी हमारे पास क्या है, twenty five point zero five percent, यानी पंद्रह से ज़्यादा है, तो ये भी हमारे लिए प्लस पॉइंट है।
डेप्ट टू इक्विटी रेशियो जो है वो हमारे लिए पॉजिटिव तब होता है जब वो एक से कम होता है। अगर एक से ज़्यादा होता है तो वो हमारे लिए क्या होता है, नेगेटिव पॉइंट होता है। तो यहाँ पे जो डेप्ट टू इक्विटी रेशियो है वो है 1.96, यानी एक से ज़्यादा, तो ये हमारे लिए क्या है, नेगेटिव पॉइंट है। चलिए अब बात करते हैं इस कंपनी के GMP की। 9 मार्च 2024 को जो इसका GMP शो हो रहा था वो हो रहा था थर्टी रुपीज़ का in terms of percentage forty percent. दस मार्च 2024 को भी जो इसका GMP शो हो रहा था वो हो रहा था थर्टी रुपीज़ का in terms of percent forty percent का। 11 मार्च 2024 को जो इसका GMP शो हो रहा था वो भी थर्टी रुपीज़ हो रहा था in terms of percent forty percent का। 12 मार्च 2024 जब ये वीडियो रिकॉर्ड हो रही है उस समय जो इसका करंट GMP चल रहा है वो चल रहा है सेम थर्टी रुपीज़ का in terms of percentage forty percent का। अगर हम इसकी एस्टिमेटेड लिस्टिंग प्राइसिंग देखें कि जो अभी GMP चल रहा है उस बेसिस पे ये कितने प्राइस पर अभी जब वीडियो रिकॉर्ड हो रही है उस बेसिस पर कि कितने प्राइस पर मार्केट में लिस्टेड हो सकता है, तो जैसा कि इसका जो IPO का प्राइस है वो है सेवेंटी फाइव रुपीज़ और उसमें अगर हम GMP ऐड कर दें तो हमें एक सौ पाँच रुपये पे ये मार्केट में लिस्टेड होने के चांसेस है। अगर हम प्रॉफिट की बात करें कि अगर हम इस IPO में इन्वेस्ट करते हैं और हमें IPO अलॉट हो जाता है तो हमें कितने तक का प्रॉफिट होगा, तो जैसा कि जो इसका इन्वेस्टमेंट अमाउंट है वो है वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड का। अगर हम इसमें फोर्टी परसेंट GMP ऐड कर दें तो हमें लगभग फोर्टी एट थाउजेंड के आसपास का प्रॉफिट होने के चांसेस है अगर ये इसी प्राइस पर मार्केट में लिस्टेड होता है। पर GMP जो होता है क्या होता है, डे टू डे इंक्रीज और डिक्रीज होता रहता है। तो जैसे कि IPO क्या होगा, 15 मार्च को क्लोज होगा, तो हो सकता है कि तब तक इसका जो GMP है वो इंक्रीज हो जाए या फिर और भी कम हो जाए। तो ऐसे में हम क्या करेंगे, जैसे 15 मार्च को ये IPO क्लोज होने वाला है तो हम 14 मार्च को एक अपडेटेड वीडियो लेकर आएंगे जिसमें हम अपडेटेड सब्सक्रिप्शन स्टेटस की एंड GMP की बात करेंगे। फिर एक हम फाइनल डिसीजन ले लेंगे। अगर हम आज ये डिसाइड करते हैं कि हम इस IPO में अप्लाई नहीं कर रहे हैं तो उस वीडियो में हम ये डिसाइड करेंगे कि क्या हमें इस IPO में अप्लाई करना चाहिए नहीं। और अगर हम आज ये डिसाइड करते हैं कि हम इस IPO में अप्लाई कर रहे हैं तो अगर इसका GMP आगे जाके कम होता है तो अगर हमें इसमें से विड्रॉल करने की ज़रूरत होगी तो हम उस वीडियो में डिसाइड करेंगे कि क्या हमें इस IPO से विड्रॉल करना चाहिए नहीं। तो उस वीडियो को देखने के लिए सबसे पहले आप हमारे इस चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लें ताकि आप हर वीडियो से अपडेटेड रह सके और सही से सही IPO चुन सके ताकि आपको कभी भी कोई नुकसान ना हो। तो चलिए अब हम एनालाइज करते हैं कि क्या हमें इस IPO में इन्वेस्ट करना चाहिए या नहीं। तो जैसे कि हमने इस कंपनी के क्या देखे, फाइनेंस देखे। फाइनेंस में हमारे पास सिर्फ थर्टी फर्स्ट मार्च 2023 का डाटा है एंड थर्टी फर्स्ट अक्टूबर 2023 तक का ही डाटा है। हमारे पास कंपेयर करने के लिए अभी 2 साल का डाटा नहीं है तो उस बेसिस पर हम कंपेयर नहीं कर पाएंगे। बाकी इसके अलावा हम इसके क्या देखते हैं, केपीआई देखते हैं। केपीआई में हमारे पास इसका जो रिटर्न ऑन इक्विटी है, रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड है, रिटर्न ऑन नेट वर्थ है, वो जो सब है वो हमारे क्या है, 15 से ज़्यादा है। तो ये सारा हमारे लिए क्या थे, ये सब क्या थे हमारे लिए प्लस पॉइंट थे। इसके अलावा हमने इसका डेप्ट टू इक्विटी रेशियो देखा। डेप्ट टू इक्विटी रेशियो जो है वो क्या है, इसका 1 से ज़्यादा है, तो ये हमारे लिए क्या होता है, नेगेटिव पॉइंट होता है। अगर डेप्ट टू इक्विटी रेशियो 1 से ज़्यादा होता है तो वो हमारे लिए क्या होता है, नेगेटिव पॉइंट होता है। और अभी इसका जो GMP चल रहा है क्या चल रहा है, फोर्टी इसका GMP चल रहा है। तो जैसा कि मैं हमेशा कहती हूँ, अगर आप बिल्कुल भी रिस्क नहीं लेना चाहते हैं, ज़ीरो परसेंट रिस्क लेना चाहते हैं तो ही IPO में अप्लाई करें जब उसका GMP हंड्रेड परसेंट से ज़्यादा हो। और अगर आप जितना रिस्क दस परसेंट, बीस परसेंट रिस्क ले सकते हैं, तीस परसेंट रिस्क लेना सकते हैं, जितने जितने परसेंट से आप रिस्क ले सकते हैं उतने उतने परसेंट के GMP पे आप अप्लाई कर सकते हैं। तो अभी जो इसका फिर, और क्योंकि SME IPO क्या होता है, एक हायर रिस्क वाला IPO होता है, तो इसलिए तो मैं हमेशा जिसको बिल्कुल भी रिस्क नहीं लेना है तो मैं उनको तभी सजेस्ट करती हूँ जब उसका GMP हंड्रेड परसेंट से ज़्यादा हो। तो अभी फ़िलहाल जो इसका GMP है क्या चल रहा है, फोर्टी परसेंट चल रहा है, यानी इसमें सिक्सटी परसेंट रिस्क के चांसेस है। तो इस रिस्क को बहुत सारे लोग ले सकते हैं और बहुत सारे लोग नहीं ले सकते हैं। तो मेरा डिसीजन मैं आपको बता देती हूँ कि क्या मैं अभी इस IPO में अप्लाई कर रही हूँ या नहीं। तो मेरा डिसीजन ये है कि मैं अभी इस IPO को होल्ड करके रखूँगी, अभी इस IPO में अप्लाई नहीं करूँगी। हम जब ये पंद्रह मार्च को IPO क्लोज होगा तो हम क्या करेंगे, चौदह मार्च को एक अपडेटेड वीडियो लेकर आएंगे जिसमें हम अपडेटेड सब्सक्रिप्शन स्टेटस की एंड GMP की बात करेंगे। फिर हम एक फाइनल डिसीजन लेंगे कि क्या हमें इस IPO में अप्लाई करना है या नहीं। तो अभी फ़िलहाल के लिए तो मैं इस IPO में अप्लाई नहीं कर रही हूँ। फिर चौदह मार्च को जब हम वीडियो लेकर आएंगे तो उसमें हम एक बार फाइनल जो रिव्यू लेंगे, फाइनल जो डिसीजन लेंगे, उस बेसिस पे हम पता करेंगे कि क्या हमें इस IPO में अप्लाई करना है या नहीं। तो उस वीडियो को देखने के लिए सबसे पहले तो आप हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लें ताकि आप हर वीडियो से अपडेटेड रह सकें और सही से सही IPO चुन सकें कि ताकि आपको कभी भी किसी भी IPO में कोई भी नुकसान ना हो। आपको मेरा डिसीजन बता दिया है कि मैं इस IPO में अभी अप्लाई नहीं कर रही हूँ। हम जब चौदह मार्च को अपडेटेड वीडियो लेकर आएंगे तब उसमें हम डिसाइड करेंगे। बाकी अगर आपको अप्लाई करना है तो आप अप्लाई कर सकते हैं, क्योंकि बहुत सारे लोगों की ये मेंटली सोच होती है कि अगर हम फर्स्ट डे पे ही अप्लाई करेंगे या फिर प्री अप्लाई कर देंगे तो हमारे अलॉटमेंट के चांस ज़्यादा हो जाएंगे, पर ऐसा नहीं होता है। आप फर्स्ट डे पे अप्लाई करें, सेकेंड डे पे अप्लाई करें, प्री अप्लाई करें या फिर लास्ट डे पे अप्लाई करें या लास्ट डे में जब IPO क्लोज होने वाला हो उसके थोड़े से मिनट पहले भी अप्लाई करेंगे तो भी चांसेस आपके बराबर ही रहेंगे। ऐसा नहीं होता है कि आप पहले अप्लाई करेंगे तो आपको पहले आप जो आपका IPO है वो अलॉट होने के चांसेस ज़्यादा हो जाएंगे। तो आप कभी भी अप्लाई करें चांसेस इक्वल ही होते हैं। तो इसलिए मैं इस IPO में अपनी अप्लाई नहीं कर रही हूँ। मैं लास्ट डे पे जब हम तेरह मार्च को वीडियो लेकर आए, चौदह मार्च को वीडियो लेकर आएंगे तो उसमें हम एक बार डिसाइड करेंगे फिर ही अप्लाई करेंगे। बाकी अगर आप में से कोई भी अप्लाई करना चाहता है तो वो अपने रिस्क पर अप्लाई कर सकते हैं। बाकी अगर आपका कोई भी फाइनेंशियल एडवाइज़र है तो उनसे एक बार डिस्कस करके ही इन IPO में अप्लाई करें, क्योंकि हर IPO में, हर स्टॉक मार्केट में एक ना एक रिस्क होता है, तो उस रिस्क को कंसीडर करके ही किसी भी स्टॉक मार्केट में, किसी भी IPO में अप्लाई करें। तो आज की वीडियो मैं यहीं पे समाप्त करती हूँ। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो इसे लाइक, सब्सक्राइब एंड कमेंट करके ज़रूर बताइए और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर कीजिए। तो आज की वीडियो मैं यहीं पे समाप्त करती हूँ। Thank you so much for watching my video.